एकदम ढाबा स्टाइल आलू दो प्याजा की सब्ज़ी आज हम बनाएँगे। इसे हम घर के बेसिक सामानों से आसानी से बनाकर तैयार करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है और आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। चलिए आज मैं आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करूँगी। स्वागत है आपका आपके अपने channel special cooking with Neha में। इसे बनाने के लिए मैंने दो आलू लिए हैं, इन्हें बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ में चार प्याज ली है और प्याज के बाहर के भाग को इस तरह से कट कर लिया है और अंदर के भाग को बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ ही दो टमाटर लिए हैं और दो हरी मिर्च ली हैं। इनका हम पेस्ट बना लेंगे। हमने ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे Oil. मैंने ये रिफाइंड Oil का यूज़ किया है, आप चाहे तो सरसों के तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसमें हम डालेंगे आलू, जिसे हमने बारीक बारीक कट कर लिया था। आलू को पानी से निकाल कर मैंने पहले कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया है ताकि जो पानी है वो Oil में छींटे न लगे। इसे आपको सात से आठ मिनट के लिए लो हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। ये देखिए जो आलू है वो हल्के ब्राउन हो चुके हैं। हमें इसे 80% तक यहीं पर फ्राई करना है क्योंकि जो आलू है वो सब्जियों में कम पकाए जाते हैं। ये देखिए अब मैंने सभी आलू को सब्जी तेल से निकाल लिया है। ये जो तेल है इसी में हम अब डालेंगे प्याज, जिन्हें हमने कट कर लिया था। इन्हें हमें सिर्फ दो मिनट के लिए फ्राई करना है। इसमें अब हम डालेंगे दो हरी मिर्च। प्याज को सिर्फ दो मिनट के लिए ही फ्राई करना है तो क्योंकि जो प्याज होता है वो बहुत जल्दी गल जाता है। ये देखिए ये फ्राई हो चुका है। अब हम इसे भी निकाल लेंगे क्योंकि जो प्याज होता है वो मसाले में भी भुनना है, इसलिए हमने इसे हल्का फ्राई किया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को आपको हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज को आपको तीन से चार मिनट के लिए ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए जो हमारा प्याज है वो हल्का ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें कुछ बेसिक से मसाले ऐड करेंगे। इसमें हमने ऐड किया है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को आपको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्योरी। इसमें मैंने अदरक और लहसुन को भी पीसा है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में अब इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हो।
अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो हमारा मसाला है वो जले ना और मसाला हमारा अच्छे से भुन जाए। अब हम इसे ढककर रख देंगे। तीन से चार मिनट के लिए मसाले को अच्छे से भुनने देंगे। ये देखिए जो हमारा मसाला है वो एकदम अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दही। ये मैंने आधा कप दही ली है और दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। दही डालने के बाद आपको इसे चलाते रहना है ताकि जो हमारी दही है वो फटे नहीं, जब तक दही में उबाल ना आ जाए। गैस की फ्लेम को आपको हाई कर देना है। ये देखिए जो हमारा दही में उबाल आने लगा है। अब हम इसे ढककर तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे ताकि जो हमारा मसाला है वो अच्छे से पक जाए। ये देखिए जो हमारा मसाला है वो एकदम अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे आलू। हमने जो आलू फ्राई किए थे, साथ में ही हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ प्याज। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे पानी। मैंने इसमें एक कप पानी डाला है। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी पतली चाहिए तो आप इसमें डेढ़ से दो कप पानी डाल सकते हो। अब इसे चार से पाँच मिनट के लिए लो हाई फ्लेम पर पकाना है। ये देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर एकदम पककर तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी से काफ़ी अच्छा टेस्ट निकल कर आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे धनिया पत्तियाँ। इसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। मैंने आधी चम्मच गरम मसाला डाला है। अगर आप पर गरम मसाला नहीं है तो आप किचन किंग भी डाल सकते हो। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ढाबा स्टाइल आलू दो प्याजा की सब्ज़ी बनकर तैयार है। ये सब्ज़ी फटाफट बनकर तैयार हो जाती है और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगती है। आप इसे एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें। आप इसे चावल से, चपाती से, रोटी से किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। आप इस रेसिपी को एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.